किडनी खराब होने के डायरेक्ट कारण तो कई बताए जाते हैं, जैसे कई बीमारियां, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, मोटापा, स्मोकिंग, अल्कोहल, नॉन वेज का ज़्यादा प्रयोग और साथ में दवाइयों का दुरुपयोग। लेकिन अगर मुझसे पूछें तो किडनी एक दिन में ख़राब नहीं होती। कोई भी व्यक्ति, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, शरीर एक माध्यम है, लेकिन उसको किस तरह से बढ़ाया जाता है, उसको ज़िंदगी किस तरह जिया जाता है, उसका सबका प्रभाव मनसा वाचा कर्मणा भाव से शुरू होती है चीज़ें, और अंत में आपका कर्म, आप जीवन जीने का तरीका ही हर चीज़ किडनी पे असर करती है। किडनी शरीर का 1% से भी कम भार वहन करती है, लेकिन अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ऑर्गन हो गया है, क्योंकि एक मिनट में शरीर हृदय से निकलने वाले 20% जो हृदय का आउटपुट होता है वो किडनी में डायरेक्ट जाता है। तो एक ऑर्गन जो इतना छोटा हो, 1% से भी कम हो और उसमें 20% आउटपुट जा रहा हो, तो शरीर में कोई भी चेंज हो, चाहे वो एक व्यक्ति की सोच हो, चाहे उसमें कोई दवाइयाँ डाली जाएं, चाहे केमिकल्स डाले जाएं, चाहे खान पान हो, चाहे डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर का असर हो, सब कुछ किडनी पे बहुत हद तक बढ़ा हुआ प्रतीत होता है और किडनी को उसको सबको झेलना पड़ता है। तो किडनी इस तरह से देखा जाए तो किडनी की समस्याएं पता तो चलती हैं कभी 40, 50, 60 साल के उम्र में, लेकिन इसकी शुरुआत बचपन से ही हो जाती है। जैसे आजकल बच्चों में जंक फूड खाने की आदत, एक्सरसाइज न करने की आदत, फ़ोन, टीवी और कंप्यूटर पे ज़्यादा बैठने से इनका जो आउटडोर एक्टिविटीज़ हैं वो कम हो जाती हैं, तो शुरुआत वहीं से होती है। उसके बाद वो मोटापा में कन्वर्ट होती है और मोटापे से फिर ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल और साथ में अगर स्मोकिंग, अल्कोहल, लेट नाइट्स हैं तो साथ में इन सब का प्रभाव आते आते किडनी एक समय जवाब देने लगती है। किडनी खराब होने के सबसे पहले लक्षण यूजुअली ब्लड प्रेशर की बढ़ोतरी से पता चल जाते हैं, या यूरिन में प्रोटीन या ब्लड का आना शुरुआत होती है। माइल्ड स्वेलिंग से भी इसकी पैरों या आँख के नीचे स्वेलिंग होने लगती है और अगर जांच कराई जाए तो किडनी के फंक्शंस में भी कमी पाई जाती है। और उसके बाद उचित परामर्श से आप अल्ट्रासाउंड और विशेष तरह के टेस्ट जिसमें DTPA है, आप किडनी के फंक्शंस की एक्यूरेट जांच कर सकते हैं और कारण पता कर सकते हैं। स्टोन डिजीज़ भी काफ़ी कॉमन है और वो भी किडनी में ऑब्स्ट्रक्शन करके किडनी पे असर डालती है। इसलिए समय पे उचित मात्रा में पानी पीना, खासकर अपने इंडियन सर्कमस्टेंसेज में जहाँ पे ज़्यादातर साल में 12 महीने गर्मी का सीजन रहता है और पानी की कमी भी किडनी को प्रभावित कर सकती है। लास्ट स्टेजेस जब किडनी की आ जाती है तो डायलिसिस या ट्रांसप्लांटेशन दो ही मेन ट्रीटमेंट होते हैं। डायलिसिस यूजली उनको एडवाइस किया जाता है लॉन्ग टर्म, जो जिनकी उम्र करीब 50, 55, 60 से ज़्यादा हो और उनके पास डोनर की अवेलेबिलिटी ना हो या किसी और कारण से उनका ट्रांसप्लांट संभव ना हो, जैसे उनका हार्ट या लीवर या लंग जैसे मेजर ऑर्गन्स में कुछ खराबी हो।
अदरवाइज अगर डोनर अवेलेबल है तो आज के ज़माने में 65 साल तक, 65 से 70 साल तक के पेशेंट का ट्रांसप्लांट हो सकता है और kidney failure का एकमात्र इलाज ट्रांसप्लांट ही है। डायलिसिस बस समय काटने का साधन है।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल the health care today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
इसलिए ट्रांसप्लांट्स में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हो गए हैं दवाइयों के माध्यम से, चाहे नए नए प्रोसीजर्स, लेप्रोस्कोपिक नेफ्रेक्टमी की जाती है जिससे कि डोनर को भी ज़्यादा रिस्क नहीं होता। देखा ये गया है कि वर्ल्ड वाइड जो रिसर्च ये कहता है कि डोनर्स को लेस देन 5 to 10% में कभी कभी ब्लड प्रेशर माइल्डली हो जाता है डोनर डोनेशन की वजह से, अदरवाइज़ कोई मेजर समस्या नहीं होती। और हम लोग ये कोशिश करते हैं कि डोनर्स की एज भी 50 से 60 के आसपास हो, जिससे कि उनकी जो बची हुई लाइफ है उस पर डोनेशन का ज़्यादा प्रभाव न पड़े। और अगर सरकार का भी अब आयुष्मान भारत या कई और चीज़ों से ट्रांसप्लांट के खर्चों में भी कमी लाई जा रही है या गरीब पेशेंट की हेल्प की जा रही है, तो पेशेंट्स ये भी ना माने कि ट्रांसप्लांट बहुत महंगा इलाज है। अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो डायलिसिस ट्रांसप्लांट से कहीं ज़्यादा महंगी और परेशानी वाली होती है। तो अगर संभावना है, और ये मीडिया का भी कर्तव्य बनता है कि पेशेंट्स में अवेयरनेस दिया जाए कि जहां हो सके ट्रांसप्लांट किया जाए, घबराया न जाए और डॉक्टर्स के उचित परामर्श से उसके पीछे चला जाए। एक बहुत बड़ी बात है जो कैडबर डोनेशन की बात है, जिसमें क्योंकि अपने यहाँ या हर जगह ऐसी समस्या है कि घर में डोनर नहीं मिलता, उनको भी आइदर डायबिटीज़ होती है, ब्लड प्रेशर होता है या माँ बाप बूढ़े होते हैं तो डोनेट नहीं कर पाते। ऐसे में हम लोगों को सबको मिलके सोशल प्रॉब्लम है और सबको ये सलाह दी जाती है कि कैडबर डोनेशन को प्रमोट करें, जिसमें एक ब्रेन डेड पेशेंट से कई ऑर्गेन्स निकाले जा सकते हैं, जिसमें heart, lung, kidney, pancreas, intestine, आँखें, ये सब कई पेशेंट, एक पेशेंट से कम से कम 18 पेशेंट्स का भला हो सकता है। और ये धीरे धीरे करके साउथ इंडिया में तो काफ़ी डेवलप हो रहा है, नॉर्थ इंडिया में भी इसकी प्रोग्रेस नोटो जैसी संस्था के द्वारा या सरकारी संस्थाओं के द्वारा या मोहन फाउंडेशन जो एक NGO है वो भी काफ़ी काम कर रहा है। और अगर ये एक समय उचित अगर संभावना बनी रहेगी तो काफ़ी पेशेंट्स इससे भला हो पाएगा। हर डोनर की पूरी तरह जांच की जाती है और उसको डोनेट करने का तभी सलाह दी जाती है जब उसको कोई प्रॉब्लम न हो और न होने की उम्मीद हो। इसलिए यूजुअली वर्ल्ड वाइड डाटा ये कहता है कि डोनर्स को मेजर प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन donors are perfectly safe and that's why the kidney transplant is the only surgery in a healthy person एंड हम लोग की ये पूरी समस्या सावधानी रहती है कि डोनर सेफ्टी सबसे इम्पॉर्टेंट है। अगर किसी कारण से पेशेंट को डोनर नहीं मिलता तो अंत में हम एश्योर कर सकते हैं डोनर्स को, जनता को, kidney donation से किसी को मेजर हेल्थ प्रॉब्लम नहीं आती या किसी भी कार्य करने से उसमें बाधा नहीं आती, न ही फैमिली लाइफ में कोई डिस्टर्बेंस होता है। और ये बहुत बड़ा मिथक है कि ये सब समस्याएं आ सकती हैं या भारी वजन नहीं उठाया जा सकता, ऐसा कुछ भी नहीं है। बल्कि इसी सब चीज़ों को प्रमोट करने के लिए वर्ल्ड में हर जगह और इंडिया में भी ट्रांसप्लांट गेम्स कराए जाते हैं, जिसमें डोनर्स और रिसिपिएंट दोनों ही भाग लेते हैं, दौड़ भाग करते हैं तथा सामान्य जीवन जी सकते हैं, इस बात की गारंटी दी जाती है।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये channel the health care today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।